नमस्कार दोस्तों आपका हमारी यूट्यूब चानल बिद्धा पीठ नॉलिज इन्वर्सिटी में स्वागत है आज इस वीडियो में हम लोग IABF दोर IOGत एक्जाम सर्टिफिकेट कोर्स और MSME पर बात करेंगे इस एक्जाम के लिए IABF ने जो बुक सजिस्ट की है उसमें MSME टॉपिक पर आठ शिप्टर हैं तो मैंने भी अपने वीडियो को आठ भाग में बाटा है आज हम लोग इस टॉपिक का पांचवा भाग देख रहे हैं टॉपिक है MSME Business Development Service Providers अगर आपने अब तक पहले वाले वीडियो को नहीं देखा है तो लिंक डिस्क्रिप्शन में है आप उसको देख सकते हैं तो चलिए शुरू करते हैं आज का टॉपिक MSME Business Development Service Providers इसमें क्या-क्या हम लोग देखेंगा वो देख लेते हैं Index रूल ऑफ MSME Business Development Service Providers इनका क्या रूल है Business Development Service Providers इन इंडिया में कौन-कौन से Business Development Service Providers इसको सौट में VDS बोलेंगे BDS Providers कौन-कौन है इंडिया में उसके बारे में जानेंगे Technology और MSME का क्या relation है हम लोग इसके बारे में जानेंगे फिर लास्ट में कुछ MCQ करेंगे तो देर ना करते हुआ शुरू करते हैं हम लोग topic को सबसे पहले है Role of MSME BDS Providers क्या Role है MSME Business Development Service Providers का इस पर बात करता है If we want MSME to make significant contribution to the economy then it makes sense to assist these enterprises that they are basically viable until their expertise and experience improve and allow them to reap the benefits Business Development Service Providers offer such felicitations through hand-holding and for the startups advice during the growth process and help with copying strategies in competitive environment that may sometimes lead to franchising acquisitions joint ventures and mergers both domestically and globally जो business development service providers वो MSME की help करते हैं उनके growth के लिए किस तरह से facilitation करते हैं उनका hand-holding करते हैं start-ups का उनको advise करते हैं growth process के बारे में ठीक है उनको franchisee किस तरह से आजिया जा सकता है उसके बारे में बात करते है acquisitions नए अधिक्रहन के बारे में उनकोम्हाइजत कुंसे बात करते हैं joint ventures किस तरह से किय जा सकते हैं उसके बारे में बताते हैं development service providers का काम है MSME sector को किस तरह से growth पहुँचाया जाए, किस तरह से grow करवाया जाए, इसमें help करना They guide the entrepreneurs in seeking proper legal advice at the right time अगर कोई भी MSME किसी भी legal advice की ज़रत महसूस करता है, तो BDS providers जो होते हैं, वो इस मामले में भी उनकी मदद करते हैं They help in preparing business plans and periodical review to achieve business targets अगर कोई unit है, अगर कोई entrepreneur है, तो वो चाहता है उसने certain business targets set कर रखे हैं, कि मुझे इतने वक्त में ये काम करना है, तो BDS providers क्या करते हैं, उनको business plan उसको achieve करने के लिए, इस target को achieve करने के लिए जो business plan होगा, उसको prepare करने में मदद करते हैं मदद करते हैं, ठीक है, थीक है, थीज providers are in the shape of mentors, advisors, consultants, technical experts, legal experts at the individual level और ए ग्रूप और ए group of them at the non-government level, industry associations and their special windows of association like CODESIA, ये कोइमबटूर में है TNS, TIA, FNP center चन्ने में है FAF, SIA, AP SSI center ये हैदराबाद में है FISME, ये न्यूदेली में, और कोशिया ये थाने महारास्टरा में है तो ये सारे लोग, ये BDS providers हैं, business development service providers हैं, ये mentor के रूप में हो सकते हैं, advisor के रूप में हो सकते हैं, consultant के रूप में हो सकते हैं, technical expert के रूप में हो सकते हैं, legal expert के रूप में हो सकते हैं, individual level पे भी हो सकते हैं, group of ग्रूप के रूप में भी हो सकते है, नॉन गवर्मेंट लेवल पे ये सारा जैसे कोईंबुटूर में ये है, कोडेसिया है, चन्ने में ये इंस्टिचूट है, हैदराबाद में भी है, निव देली में भी है और थाने महरास्ट में भी है, ये सारे BDS प्रोवाइडर्स है, किसी भी यूनिट के सेटिंग अप के लिए, जो सर्विस दी जाती है, वो अप्रेशनल सर्विस कहा लाएगी, अस्टैटिक क्या कहा लाएगी, इस्टैटिक क्या कहा लाएगी, इस्टैटिक के लिए जो सर्विस होगी, वो अस्टैटिक सर्विस के रूप में आएगी, त तरह है कि operational service and strategic service, operational service किसी भी unit को setup करने में जो मदद करें और strategic service जो day to day problem solve करने में जो मदद करें, आगे देखता है, यह सबसे important है, किसी भी enterprise के लिए, किसी भी entrepreneur के लिए, शुरू-शुरू में उनके पास पैसा नहीं होता है, कि वो इस तरह की services ले सकें, तो इसके लिए उनको ज़रत होता है कि जो भी services मिले, whether it is operational या strategic, तो उसमें वो affordable rate पर बिले, ठीक है, institute of small enterprises and development, I.S.E.D. address this problem through its special window for non-commercial business development service, NCBDS, NCBDS implies business development service meant for those MSMEs who cannot afford such services at market rate, मतलब इसको कम रुपया देकर भी, ठीक है, वो services मिल सकें, इसके लिए संस्ता है, NCBDS ये business development services provide करवाती है market rate पर, ठीक है, इस पैरा में यही बात है, टाइपस अब सपोर्ट हम लोग देखते हैं, किस तरह का सपोर्ट दिया जाता है MSME को, ये सबसे पहली बात है कि ये depending on the needs, क्या-क्या market research में मदद करते हैं, product development में मदद करते हैं, business planning में मदद करते हैं, accounting में, cost calculation में, आई product बनाया, उसका कितना cost रखें कि benefit हो, ठीक है, cost calculation में, access to finance, अगर उनको finance की जरुरत है, तो finance कहां से मिलेगा, उसमें मदद करते हैं, government subsidies कहां-कहां उपलाब्द है, उसको पाने में मदद करते हैं, government subsidies and procedure to access them, इसमें मदद करते हैं, support for administrative problems, इसमें करते हैं, tax issues में गाइड करते हैं, premises में गाइड करते हैं, trade fair participants, सबसे बड़ी बात होती है, कहीं कोई trade fair लगा हुआ है, उसमें किस तरह से participate करें यह MSME, ताकि इसका product globally या national level पे accepted हो, और इसका growth हो, export, import, procedure के बारे में बात करते हैं, help करते हैं, linkage to technology, promotion and development, किसी भी MSME sector को grow करने में, technology का एक महतपुर्न यवदान होता है, तो वो technology किस तरह से help कर पाएगी, किस तरह के technology की ज़रूती है, तो link is to technology, MSME को technology से link करने में, जोरने में मदद करते हैं, यह BDS, organizational development में, ठीक है, और link is to industry associations and or chambers, उड़ी इन framework of support, इस तरह के support दिये जाते हैं, किसको MSME को, किसके दवारा, BDS providers के दवारा, Business Development Service Providers के दवारा, The main task of BDS facilitator is not to solve the problem or constraints by himself, but to link to competent professional BDS providers, such as training establishments, marketing specialists, chartered accountants, cost consultants, legal experts, trade fair organizers and industry and trade chambers, यह कह रहा है, कि BDS facilitator का main काम, खुद ही problem solve करना नहीं होता है, यह काम होता है, कि उस MSME sector को, किससे मिलवाई, जो उस field के competent professional हैं, उससे, जैसे training establishment के लिए, किस तरह से वो help कर पाता है, जो उस field के expert हैं, उनसे मिलवाई, उनके बारे में बताए, तो यह जो MSME sector होगा, वो उनसे help ले सकता है, जो marketing case specialist होगे हैं, जो chartered accountant होगे, जो cost accountant होगे, जो legal expert होगे, कहां fair लगता है, trade fair के organizers कौन हैं, तो इस तरह से, इनका main काम है, कि उस MSME को उस बारे में बताना, ताकि वो इस तरह का support लेकर के, grow कर सके हैं, ठीक है, एक खतम, अब हम लोग देखते हैं, दूसरा point, business development service providers in India, इंडिया में किस तरह के business development service providers हैं, ठीक है, सबसे पहले नाम आता है, MSME DO का, MSME DO has over 60 offices, and 18 autonomous bodies, under administrative control, these autonomous bodies include tool rooms, ठीक है, training institutes, institutions, technology development centers, facilities provided by MSME DO are, as under, क्या है, facilities, training for entrepreneurship development, preparation of project, product profile, technical and managerical consultancy, and assistance for export, उसके बाद, pollution and energy audits, इसके बारे में, इन चीजों के बारे में, training करवाता है, कौन, MSME DO, ठीक है, training for entrepreneurship development, तो इस तरह से, ये MSME DO, ये जो office है, ये इसके 60 office है, 60 से जाएदे office है, और 18 autonomous bodies काम करते हैं, इसके administrative control में, ये help करता है, इन चीजों के लिए, ठीक है, MSME को, आगे देखते हैं हम लोग, करें, उसके बारे में, बात करता है, setting of industries, marketing, distribution, and connectivity, with buyers, importers, investors, and strategic business partners, from abroad, तो ये, जो दूसरा है, Chambers, small and medium business development, Chamber of India, ये abroad से, buyer, importer, investor, strategic business partners, की help दिला करके, MSME को, ग्रू करने में, मदद करता है, ठीक है, the Chamber has, also presence in various countries, and supporting MSMEs, for identifying, emerging business, and collaboration, opportunities, in Gulf countries, like, Gulf countries, और एस, अफरिका, North and South America, Japan, and European countries, इस सब जगह पे, ये Chambers, जो MSME sector है, उसका, अगर उनको, ज़रत पढ़ती है, तो, MSME sector को, support करते हैं, यहाँ पे, अपना business, grow करने में, और, collaboration opportunities, उपलब्द करवाने में, ठीक है, तीसरा institute, जो एंडिया में है, जो MSME sector को, grow करने में, में मदद करता है, उसका, हम लोग नाम देख लेते हैं, National Skill Development Mission, National Skill Development Mission, on the occasion of World Youth Skill Day, विशुईवा, पॉसल दिवस, इसके बारे में, आपने बहुत सुना होगा नाम, इसके द्वारा ड्राइव किया जाता है, प्रधनमंदरी जी की जो योजना है, Skill India, उसके तहट, National Skill Development Mission, काम करता है, यह launch किया गया है, कब 15 जुलाई 2015 को, ठीक है, Key Institution Mechanism for Achieving the Objective of the Mission, have been divided into three tiers, कौन सा, पहला, Government, Governing Council for Policy Guidance, एट अपेक्स लेबल है, यह इसके Chairperson कौन होते हैं, Prime Minister, दूसरा है Steering Committee, इसके Chairperson होते हैं, Minister MSME के, और तीसरा है Mission Directorate, Executive Committee है, यह इसके Chairperson होते हैं, Secretary MSDE, MSDE का Full Fair, Ministry of Skill Development and Entrepreneurship, यह तीन tiers में इसको डिवाइड किया गया है, Key Institutional Mechanism का है, तो इसको डिवाइड किया गया है, तीन पार्ट में, पहले में Prime Minister Chair करेंगे, दूसरे में Minister MSME Chair करेंगे, तीसरे में Secretary MSDE, Ministry of Skill Development and Entrepreneurship, इसको Chair करेंगे, Mission Directorate रहेंगे, चीक है, Mission Directorate, यह जो है Mission Directorate, इसके बारे में बात है, कि Mission Directorate, विल बी सपोर्टेड बाई, थ्री अधर इंस्टिटूशन, यह तीन और अधर इंस्टिटूशन के दारा सपोर्टेड है, कौन-कौन सा, NSDA, National Skill Development Agency के दारा, NSDC, National Skill Development Corporation के दारा, और, Director General of Training, DGT के दारा, ठीक है, आगे बढ़ते हैं में लोग, यह साथ सब मिशन डाला गया है, इसमें, Overall Mission का, जो, Skill India का mission है, उसको Overall Achieve करने के लिए, एक जी जहां लिखा हुआ है, कि, To know more about National Skill Development Mission, A PDF has been a test, Link description में है, आप क्लिक कर लिजिए, आपके पास वक्त हो, तो वो PDF डाउनलोड हो जाएगा, आप उसको एक बार देख लिजिए, तो National Skill Development Mission का, क्या-क्या काम है, वो पूरा उस PDF में दिया गया, यह Government of India के साइट से, वो PDF है आपको, तो सारी जानकारी आपको, आपको वहाँ से, उपलब्द हो जाएगी, 32 page का है, वो PDF, PPT है, अक्चली, तो आप उसको देख सकते हैं, इंडिया में दूसरी जो एंसी है, जो मदद करती है, MSME को, वो है State Bank of India, और इसकी Consultancy Services, यह क्या करता है, इट प्रोवाइट बेरियस डेवलप्मेंट अक्टिविटीज एंडर, कंड़क्टिंग मेनेजमेंट प्रोडाम फोर MSME, और कुछ तो इंडर्प्रोवाइट के लिए है, और कुछ बैंक ओफिस्यल के लिए भी, कुछ इंटर्प्रेंट के लिए है, कुछ बैंक ओफिस्यल के लिए है, तो इंडिया में जो एजनसी, MSME को ग्रोव करने में मदद करते हैं, Consultancy Service देते हैं, उसमें एक चौथा ये भी है, इसके बाद हम लोग देखते हैं, कि टेकनलोजी और MSME का, क्या डूल है, क्या रिलेशन है, ठीक है, टेकनलोजी प्लेज अ क्रूसियल रोल इन देवलप्मेंट आफ MSME, obviously किसी भी इंस्टिट को, किसी भी संस्थान को, किसी भी इंटर्प्रेंट को ग्रो करना है, तो उसको टेकनलोजी की मदद लेनी ही पड़ेगी, आजगी डेट में अगर सिंपली देखें, तो आप कोई भी दुकान खोलते हैं, छोड़ा सा, तो आपको QR कूड लेना पड़ेगा, क्योंकि लोग maximum pay करते हैं, QR कूड करते हैं, यह क्या हुआ, टेकनलोजी, यूज अप टेकनलोजी हो गया, इसी तरह से, टेकनलोजी किस-किस तरह से मदद करता है, क्या क्या टेकनलोजी से संबंदित बाते हैं, उसको हम लोग आगे अभी देखते हैं, Technology plays a crucial role in the development of MSME. It helps in evolving a multi-prolonged strategy and also in maximizing business opportunity for the enterprises. Technology change के बारे में होसे पहले बात करते हैं. The process of technology change is closely linked to the innovation. Obviously, innovation जिस तरह से होगा, उस तरह से technology change करती जाएगी. यह दोनों interrelated हैं. Technology change होगी तो भी innovation होगा, generation होगा, तो technology change हो जाएगी. जैसे आप पहले black and white phone यूज़ रहे थे technology change भी. तो आप Black man TV यूज़ कर रहे थे technology change ही. अब ये color tv यूज़ करना है, पहले keypad वाला मोबाइल यूज़ कर रहे थे अभी smart touch वाला phone यूज़ कर रहे है तो इस तरह से जैसे पहले टेलीफोन था फिर मॉबाइल आया तो जैसे इस से technology changes होती है वहले से उसका आगे का इन्नोवेशन भी होता है तो the process of technology changes is closely linked to innovation and innovation which caused little disruptive impact on behavior pattern is called continuous innovation पहला है इसमें Innovation effect दिखते हैं इसका क्या मतलब होता है जैसे ही innovation होगा किसी भी चीज़ का तो वो क्या करेगा वो अभी तक जो आपका एक तरीका चला रहा था इक तरीका चला रहा था उसको बदलेगा ठीका इसको बोलते है इसको बोलते है innovation किसी भी चीज़ का विश्कार हुआ तो चीज़ें बदलेंगी वहाँ पर जैसे UPI का विश्कार से पहले कैस में पेमेंट होता था नेफ्ट आर्टियस होते थे अभी UPI का यह खोज हो गए UPI के बारे में जब जान लिया गया कि पेमेंट का इनवेटिव ऑप्शन है यह तो अभी मैक्सिम्म पेमेंट थू यूपिया होने लगा तो कंजम्शन पैटर्न बदल गया सब्स्टिचूशन एफेक्ट क्या है वो देखते हैं वेन अन्यू टेक्नलोजी कैप्चर्ट ओबर पीरियद अफ ताइम इस सब्स्टेंशियल सेर अप्द मार्केट फ्रम एन एग्जिस्टिंग ओल्डर टेक्नलोजी थे नियू टेक्नलोजी शुट भी बैटर एन एकॉ सब्स्टिचूशन एफेक्ट क्या था नई चीज आ गई तो वो परानी चीजहों को हटाएगी सब्स्टिचूट कर देगी उसी के बारे में है लेकिन इसमें जो बात है कि हमेसा नहीं होता है जैसे नियू टेक्लोजी हमेसा बहतर नहीं मानी जाएगी तब बहतर मानी जाएगी जब वह जब वह एकॉनोमिकली मूर वाइवल हो ठीक है उसके बाद है diffusion effect इसके बारे में देखते है हम लोग है simplest simplest form of the diffusion arises when individuals are the adoption units and the innovation concern is a consumer type interpersonal influences and mass media are both major cause of diffusion when individuals are the adoption units both demand and supply factors affects diffusion demand and supply factor je hooga wo diffusion ko prabhaabit karega dono demand bhi or supply b life is form of technology also follows the similar estates kisibu technology kate case me youtube जो उस टेक्न पर्टिकुलर टेक्नालोजी का जो लाइपेस्पैम होगा उसमें भी इसी तरह के stages होते हैं पहला क्या innovation जब technology की खोज भी दूसरा syndication जब उसका परचार परचार हुआ diffusion उसी case में अगली करी है यह substitution जब उसको किसी दूसरे टेक्नालोजी ने substitute कर दिया next जो point है वो है technology upgradation induction of state of art technology और near state of the art technology state of art technology का आड़्ध होता है latest technology ठीक है अप्ग्रेडेशन का आड़्ध क्या होगा है कि जैसे आप phone है आपका अप्ग्रेड करते हैं उसको बीच में तो क्या करते हैं जो आज की date में जो latest technology है वो उसमें update किया जाता है ठीक है इंडक्ट किया जाता है induction होता है उसका तो induction of state of the art technology state of the art technology मतलब latest technology या near state of the art technology मतलब कि लगभग latest technology उसका induction ये क्या कहला हैगा technology upgradation ठीक है technology and quality upgradation support to MSME TEQ UPS की technology and quality upgradation support to MSME ये क्या है implemented by ministry of MSME through various nodal agencies for providing capital subsidy to MSME for technology and quality upgradation support MSME को technology and quality upgradation support कलिए ministry of MSME द्वारा capital subsidy उपलब्द कराई जाती है इस scheme के तहद TEQ UP के तहद technology and quality upgradation support to MSME इसके तहद quantum of subsidy या financial support क्या है up to 25% of the project cost for implementation of energy efficient technology energy saving minimum 15% होगा इसमें energy efficient technology की सको कहें है जहां पर energy saving हम से कम 15% हो और energy efficient technology को implement करने के project cost का 25% तक ठीक है ये EET कहां पर होगा as per detailed project report subject to maximum रूपीज 10 लाख पर project तो subsidy कितने की है maximum 10 लाख की है लेकिन ये 10 लाख कैसे कलके लोट होगा ये maximum है कैसे होगा up to 25% of the project cost होगा project cost किस बात का energy efficient technology लगा रहे है energy efficient technology किसको कहते है जहां पर energy saving minimum 15% हो रही हो normal से and as per detailed project report में ये चीज़ mention हो की project report में क्या mention हो energy efficient technology हम लगाएंगे ठीक है और इसका जो खर्चा होगा उसका 25% देगा subsidy के रूप में ठीक है या maximum कितना 10 लाख per project clear है subsidy to be kept in the form of TDR for two years from the date of receipt of subsidy as non interest bearing and no interest to be charged on the subsidy portion of the term loan जो term loan यहां पर बनाया गया उस term loan का जो भी subsidy आ रही है maximum up to 10 lakhs दो साल के लिए FDR बनके रहेगी इस FDR पर कोई भी interest पे नहीं करेगा bank और जो subsidy का portion होगा जो FDR के रूप में रखा जा रहा है उस portion पे भी कोई भी interest charge नहीं होगा after two years if all conditions are full paid subsidy can be credited to account of beneficiary दो साल बाद अगर सारे शर्त पूरे हो जाते हैं तो subsidy को beneficiary के account में transfer किया जा सकता है दूसरा है देखते हैं Technology Information Forecasting and Assessment Council TIFAC it provides partial funding support to MSME for demonstrating commercially viable new technology products and processes TIFAC has taken up 70 projects in 10 years of which 15s have been commercialized and 10 patented TIFAC Technology Information Forecasting and Assessment Council ये क्या करता है MSME को partial funding support करता है commercially viable new technology को adopt करने में ठीक है आगे देखते हैं SRIJAN इसके बारे में देखेएगा SRIJAN a new program named SRIJAN was launched by TIFAC as a joint TIFAC-SIDB technology innovation initiative on 1 November 2010 under the scheme TIFAC set a revolving fund with SIDB to fund industries particularly MSME for scaling up या commercialization of innovative technology pertaining to novel innovative product or process to prove the techno-economic probabilities of a commercial unproven technology Technology के growth के लिए इसको simply अगर समझें तो SRIJAN मदद करता है SRIJAN क्या है TIFAC और SIDB का joint venture है ठीक है 1110 को launch किया गया था ये एक revolving fund रखता है SIDB के साथ और ये help करता है MSME sector को scaling up या commercialization of innovative technology में ठीक है next उसके बाद हम लग देखते है amended technology up gradation fund ये TIF पुराना है लेकिन 2016 से 22 में इसको amend किया गया है और अभी जो लागू है वो amended technology up gradation fund ही लागू है यही scheme लागू है इस scheme में क्या है वो देख लेते हैं This scheme facilitates augmenting of investment productivity quality employment export along with import substitution in the textile industry ये याद रखिएगा tough जो है TUF ये जो scheme है ये textile industry के लिए है ये textile industry से related है उसमें क्या करता है ये augmentation of investment productivity quality employment export along with import substitution in the textile industry जीक है the scheme promotes ease of doing business in the country and achieve the vision of generating employment and promoting export through making India with zero effect, zero defect in manufacturing textile industry को grow करने के लिए amended technology up gradation fund scheme 2016 से लेके 22 तक चल रही है इसमें क्या है capital investment subsidy in garmenting या technical textile में है 15% subject to an upper cap of rupees 30 crore आगे देखते हैं हम लोग इंडिया MSME Technology Services Limited ISTSL है Joint venture किसका है CITB का SBI का Oriental Bank of Commerce Indian Overseas Bank Indian Bank provides a platform provides a platform where MSME can tap opportunities at global level for acquisition of new and emerging technology or establishment business collaboration तो ISTSL जो है यह joint venture है CITB का SBI का OBC का IOB का और Indian Bank का यह जितनी भी बात हैं जितने भी unit का नाम लिया गया सभी technology up gradation में मदद करते हैं ठीक है यह global level पे acquisition of new and emerging technology के लिए मदद करते हैं यह ठीक है next point है technology adoption technology is backbone of modern business but MSME is in India lag behind in adoption of technology the main reason behind avoiding the adoption of technology are budget finance and affordability afford ही नहीं कर पाएंगे budget ही नहीं है तो उस case में क्या होता है technology adoption में मुस्किल आती है जो इंडिया का MSME sector है वो उसको यहां पे मुस्किल आती है technology backbone है modern business का लेकिन इंडिया का MSME sector है उसको मुस्किल आती है इसके adoption में region behind it first budget दूसरा infrastructure limitations जिस तरह का infrastructure होना चाहिए वो नहीं है accessibility of technology जिस तरह की होनी चाहिए वो नहीं है shortage of a skill manpower नहीं है ठीक है तो इन चीजों के कारण technology adoption में समस्या आती है तो almost मैंने यह chapter पूरा कर दिया है आपका कुछ questions देख लेते हैं पहला TEQUP क्या है TEQUP अभी मैंने बताया technology and quality upgradation support है यह ठीक है world youth skill day कब celebrate किया जाता है मैंने बताया अभी आपको यह 15 July को celebrate किया जाता है स्रिजन launched by स्रिजन किसके द्वारा launch किया जाता है बताये सेड़ी तो है इसमें सेड़ी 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 यह टीफैक सेड़ी और टीफैक के द्वारा launch किया गया है स्रिजन इसका answer हो जाएगा C ठीक है इस तरह से यह आपका चैप्टर जो पांचवान चैप्टर था वो खतम हुआ हाँ एक बात और जो अभी चीज़ें चेंज हुई है उसमें एक चीज़ और जाने लाइक है एक सेड़ी और देखिएगा यह आपका CGT MSEE का 31 March 23 को एक चेंज हुआ है 31 March 23 को एक circular चेंज हुआ है CGT MSEE 44 293 यह CGT MSEE के website पर आप चाके देख सकते हैं इसमें क्या है कि इसमें presently ceiling for availing credit guarantee for CGT MSE under CGS1 यह पहले 200 लाग था अभी इसको बढ़ा करके कर दिया गया है 500 लाग पर पर ओर ठीक है मैं इसको इस notification को एक बढ़ पर देता हूँ यह आप site पे भी देख सकते हैं link description में है वहाँ भी आप इसको पूरा पर सकते हैं मैं डाल दूँगा यह एक चीज है जो अभी latest update है MSME में यह मैंने बताना जरूरी समझा आपको आपको इसे कहिं वहाँ बना पर अफरा फर देख लगी जरूरी समझा अवाँ कर बसे लिए आपको एकृटाउ पर बॉर्वर फॉर्ड फ्रेजिट फैसिलिटी एक्सटेंड़ बाइज एलिजेबल एम एल आइस मेंबर लेंडिंग इंस्टिशिएटिशिएटिशन्स टू इस तरह के और वीडियो को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं हाँ सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइगा उनको प्रेस करना मत भूलिए तो मिलते हैं अगले वीडियो में थेंक्यू